स्थानीय आपदा प्रबंधन की बैठक में सुबह 7 से दोपहर 2 बजे तक का समय बढ़ाकर शाम 5 बजे तक सभी दुकानें खुले रहने के निर्णय पर मुहर लगते ही शहर के बाजारों में ग्राहकों की भीड़ नजर आई। भले ही कारोबार में राहत जरूर मिली है, लेकिन बंदिशें अभी भी कायम है। पेश है बर्डी मार्केट से हमारे संवाददाता संजय मेरे इनकी ये ग्राउंड रिपोर्ट।
स्थानीय आपदा प्रबंधन की बैठक में सुबह 7 से दोपहर 2 बजे तक का समय बढ़ाकर शाम 5 बजे तक सभी दुकानें खुले रखने के निर्णय पर मुहर लगाई गई। रेस्टोरेंट को 50% क्षमता के साथ रात 10 बजे तक डाइनिंग शुरू रखने की अनुमति दी गई। राज्य सरकार ने अनलॉक की घोषणा के साथ ही स्थानीय आपदा प्रबंधन प्रशासन को मौजूदा स्थिति को देखते हुए अपने स्तर पर निर्णय लेने के अधिकार दिए थे। उस आदेश के आलोक में आपदा प्रबंधन प्रशासन की बैठक हुई, जिसमें विविध विषयों पर चर्चा के बाद जारी पाबंदियों में थोड़ी ढील देने पर सहमति बनी। शाम 5 बजे के बाद जमाबंदी आदेश लागू रहेगा। पालक मंत्री डॉक्टर नितिन राउत ने कहा कि corona का खतरा टला नहीं है, बचाव के लिए corona प्रोटोकॉल का पालन करना होगा। नागपुर शहर और जिले में शुक्रवार तक यह निर्णय लागू होगा। इसके बाद समीक्षा की जाएगी और फिर अगला आदेश जारी किया जाएगा। इसमें शाम 5 बजे तक इन्हें खोलने की इजाजत मिली है, जिसमें सभी दुकानें, निजी कार्यालय, शासकीय कार्यालय 100% उपस्थिति के साथ gym, saloon, beauty parlour, spa, wellness centre, कृषि से संबंधित सभी क्षेत्रों को खोला जाएगा। तो वही स्कूल, कॉलेज, सभी धार्मिक स्थल, तरनताल यह सभी पूरी तरह से बंद रहेंगे।
दर्शकों, इस समय में INBCN की टीम बर्डी के उस परिसर में है जहां पे कभी कभार पांव रखने के लिए जगह नहीं रहती थी। नज़ारा भी आज इसी प्रकार का दिख रहा है। इसकी वजह यह है कि शहर में अनलॉक हो चुका है। कहने का तात्पर्य कि सभी दुकानें खुल चुकी है, लेकिन ये जो शहर का जो नज़ारा आप देख रहे हैं कि तमाम दुकानें जो यहाँ पे खुली है, इनका समय जो है सुबह 9 से लेकर 5 बजे तक के मुकर्रर किया गया है, जिसके चलते सभी प्रकार की दुकानें खुल गई है। बाजारों में लोगों की भीड़ भी नजर आ रही है, ग्राहक बड़े पैमाने पे दिखाई दे रहे हैं, हर कोई यहाँ पे व्यापार करते हुए दिखाई दे रहा है। हाल ही में कल नागपुर के पालक मंत्री नितिन राउत इन्होंने विभागीय आयुक्त, मनपा आयुक्त, पुलिस आयुक्त और जिलाधिकारी इनके आनन फानन में एक मीटिंग बुलाई थी राज्य सरकार के निर्देशों पर, जिसके चलते एक समीक्षा बैठक हुई। उसके अंदर ये तय किया गया था कि नागपुर शहर को अनलॉक करना है। अनलॉक करना है, इसका मतलब यह है कि दुकानें खुलनी है, लेकिन दुकानें की एक सीमा निर्धारित की गई, जिसके चलते दुकानें खुली हुई है सुबह 9 से लेकर 5 बजे तक के।
और इसके अंदर ये भी बताया गया है कि अगर परिस्थिति जो की तो रही या corona का फिर से कभी ग्राफ बढ़ता है तो फिर से शहर लॉकडाउन हो सकता है। अनलॉक का मतलब ये नहीं कि पूरी तरह से दुकानों का समय 24 घंटे के लिए दुकानें खोल दी गई है, दुकान का एक समय निर्धारित किया है। और उन्होंने इस मीटिंग में ये भी कहा गया है कि ग्राहक हो चाहे दुकानदार हो या शहर के नागरिक, उन्होंने corona का पालन करना चाहिए। जैसे कि उनकी जो गाइडलाइन जो दी गई थी, मास्क पहनना, हाथ सैनिटाइजर करना, सोशल डिस्टेंसिंग रखना, इस प्रकार के निर्देश भी उन्होंने दिए हैं। अब देखना यह है कि लोगों को जैसे अनलॉक का पता चला तो भारी संख्या में भारी भीड़ आज इस बर्डी जैसे शहर के तमाम तमाम बाजारों में इस प्रकार का नज़ारा देखने को मिल रहा है। छोटे दुकानदार से लेकर बड़े व्यापारी सबने दुकानें खोली है। हाँ, उस समीक्षा बैठक में ये भी एक बात कह दी गई थी कि चाहे किसी भी धार्मिक स्थल हो, स्विमिंग की टैंक हो या फिर स्कूल कॉलेज हो, ये पूरी तरह से बंद रहने की चेतावनी भी दी गई है। अब ये जो अनलॉक हुआ है ये लॉकडाउन हटा नहीं है, ये थोड़ी देर के लिए एक समय की राहत दी गई है जिसके चलते लोग अपना व्यापार कर रहे हैं, लेकिन लॉकडाउन की तलवार अभी भी बरकरार है। corona का यदि ग्राफ बढ़ता है तो फिर से लॉकडाउन लग सकता है। इस और तमाम दुकानदार और तमाम ग्राहक ध्यान दे, यही समय की मांग है। बर्डी के इस ऐतिहासिक बाजार से कैमरा पर्सन माइकल के साथ संजय मीरे, INBCN news, Nagpur.